नमस्कार मित्रों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की लेखा पीसीएस प्री नतीजा संशोधित 160 और महिलाएँ सफल। पीसीएस प्री दो हज़ार अठारह का जो रिजल्ट है उसके लिए हाईकोर्ट ने आदेश दिया था कि महिलाओं को आरक्षण दिया जाए और पुनः रिजल्ट जारी किया जाए। तो लोक सेवा आयोग ने उसी क्रम में पुनः रिजल्ट जारी किया जिसमें 160 महिलाएँ और अधिक सफल हो गई हैं। लोक सेवा आयोग की जो मुख्य परीक्षा है वो 18 तारीख से होनी है और वो अपने समय से ही होंगी। सबसे बड़ी समस्या ये है कि अब ये जो महिलाएँ सफल हुई हैं, ये महिलाएँ एक सप्ताह में कैसे तैयारी करेंगी, किस तरीके से आवेदन करेंगी और किस तरीके से इस एग्जाम को पास कर पाएंगी। लिखा हुआ है, लोक सेवा आयोग ने हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ के आदेश का अनुपालन करते हुए पीसीएस, एसीएफ एवं आरएफओ 2018 प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम संशोधित कर दिया है। इसके बाद पीसीएस प्री दो हज़ार पीसीएस प्री के अलग अलग सात ग्रुप में एक सौ निन्यानवे महिलाएं महिला अभ्यर्थियों को क्षैतिज आरक्षण का लाभ देते हुए मुख्य परीक्षा के लिए सफल किया गया है। इनमें से उनतालीस महिला अभ्यर्थी ऐसी हैं जो एक से अधिक ग्रुप में सफल हुई हैं। और इसके बाद में जो अगली सूचना है वो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ही है। लिखा हुआ है पीसीएस आरएफओ और एसीएफ का विज्ञापन जल्द, पीसीएस 2019 का जो विज्ञापन है वो जल्द आ जाएगा। और मैंने भी कल के वीडियो में आप लोगों से बताया था इसके बारे में कि लोक सेवा आयोग तैयारियां कर रहा है और बहुत जल्द पीसीएस 2019 का NOTIFICATION आ जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार पदों की संख्या बहुत ही ज़्यादा कम है। वीडियो के पद जोड़े नहीं गए हैं अभी तक। वीडियो के पद अगर जोड़े जाते लगभग 400 तो पदों की संख्या सात आठ सौ तक हो सकती थी, लेकिन मैंने पहले ही आप लोगों को बता दिया था कि इस बार पदों की संख्या 400 के आसपास होने का अनुमान है। लेकिन आज के समाचार पत्रों में लिखा हुआ है कि पदों की संख्या और भी कम हो सकती है। लिखा है, लोक सेवा आयोग की पीसीएस, एसीएफ, आरएफओ 2019 परीक्षा का विज्ञापन जल्द जारी किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। आयोग की ओर से जारी परीक्षा कैलेंडर में इसकी प्रारंभिक परीक्षा 15 दिसंबर को है और आवेदन के लिए एक माह का वक्त दिया जाता है। माना जा रहा है कि 15 नवंबर तक आवेदन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी और सूत्रों के मुताबिक 250 से अधिक पदों के लिए आवेदन लेने की तैयारी है। वैसे आयोग के नियमानुसार पीसीएस का NOTIFICATION जारी होने के बाद से पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा परिणाम घोषित होने तक शासन से इस संवर्ग के जितने भी रिक्त पदों की सूचना मिलती है उसे उस समय की भर्ती में शामिल करते हुए मतलब पदों की संख्या बढ़ सकती है जब तक पीसीएस प्री का परिणाम जारी नहीं हो जाता है। जैसे PCS 2018 का जो विज्ञापन आया था, उसमें 832 पदों के लिए के लिए विज्ञापन निकला था, लेकिन 30 मार्च 2019 को जब प्री परीक्षा का परिणाम जारी हुआ था तो पदों की संख्या 988 हो गई थी। तो जब तक यानी प्री की परीक्षा होती है और उसका परिणाम घोषित किया जाता है, तब तक अगर अधियाचन आता है तो पदों की संख्या में जोड़ दिया जाता है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि लोक सेवा आयोग ने एक सूचना जारी किया है और लिखा अर्हता पूरी करें तभी दे मुख्य परीक्षा। लोक सेवा आयोग ने PCS 2018 मुख्य परीक्षा का प्रवेश पत्र जारी करने के साथ ही अभ्यर्थियों के लिए एडवाइजरी भी जारी की है। सचिव जगदीश की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया है कि जिन अभ्यर्थियों ने आवेदन पत्र जमा करने के चरण, चारों चरण की प्रक्रिया निर्धारित अवधि तक पूरी की हो, पद के लिए निर्धारित अर्हता रखते हो, वही परीक्षा में शामिल हो। जिनके पास उचित डिग्री हो, उचित योग्यता हो, वही ये परीक्षा दें। अगली सूचना है राजस्थान पीएससी की। लिखा है, Rajasthan PSC, Rajasthan public service commission ने पाँच हज़ार प्राध्यापकों के लिए मांगे दोबारा आवेदन। 12 अक्टूबर 2019 है ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि और 23 सितंबर से भरे जाने शुरू हो चुके हैं और इसमें अलग अलग पदों के लिए यहाँ देख सकते हैं आप लोग, भूगोल के सात सौ बयासी, अर्थशास्त्र के एक सौ उनतीस, पंजाबी के पंद्रह, राजस्थान के छः, लोक प्रशासन के पाँच अलग अलग विषयों के अलग अलग ये भर्तियाँ निकली हुई हैं। और तो जो लोग प्राध्यापक बनना चाहते हों वो लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लिखा कैसे करें आवेदन? आवेदन करने के इच्छुक आवेदक संस्थान की website R P S C dot Rajasthan dot G O V dot in पर क्लिक करें और होम पेज पर एस एस ओ पोर्टल पर जाकर के लॉगिन करें और RICRUITMENT लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद में यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर योग्यता के बारे में भी जानकारी दी हुई है। लिखा क्या है योग्यता? उम्मीदवार संबंधित विषय में ग्रेजुएट हो, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से बीएड हो, आवेदन करने की जो आयु है वो 21 से 40 के बीच में हो और जिन्होंने पहले से आवेदन कर रखा है उन्हें दोबारा आवेदन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर ये आपके पास योग्यताएं हैं तो आप लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में CTET की एक महत्वपूर्ण नोटिस भी जारी हुई है। लिखा revise schedule for CTET दिसंबर 2019। इसमें लिखा हुआ है कि कब से कब तक संशोधन होंगे। आवेदन के जो फॉर्म है चार से लेकर के दस तारीख तक इसमें करेक्शन होगा। और उसके बाद में एडमिट कार्ड आप लोगों को कब जारी होंगे देख लीजिए, थर्ड वीक ऑफ नवंबर। मैंने भी आप लोगों को बताया था कि बीस नवंबर के बाद में आपके एडमिट कार्ड जो है ये जारी होंगे। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आठ को पहले भी बताया गया था, आठ को इस बार भी आपका जो ये परीक्षा है CTET की वो आठ दिसंबर को है और जो इसका परिणाम है वो छः सप्ताह के अंदर आ जाएगा। और अमूमन जो आजकल परिणाम आ रहा है वो चार सप्ताह में ही आ जाता है।
और ये पूरा टाइम टेबल दी, नीचे दिया हुआ है कि कितने बजे से लेकर के कितने बजे तक परीक्षा होगी। ये जो परीक्षा है आपकी, ये साढ़े नौ बजे से स्टार्ट हो जाएगी और बारह बजे तक होगी फर्स्ट पेपर, और सेकेंड पेपर दो बजे से लेकर के साढ़े चार बजे तक होगा। और ये पूरा शेड्यूल कितने बजे आपको जाना है, कितने बजे बुकलेट को ओपन करना है, ये सब शेड्यूल इसमें दिया हुआ है। इसके बाद में एक और सूचना है, हिंदुस्तान समाचार पत्र ने फिर से एक भ्रमित करने वाली जानकारी दी है। इसमें लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जल्द करेगा छः हज़ार एक सौ चौंतीस पदों पर भर्ती। ये गलत तरीके से लिखा हुआ है, ये भर्ती पुरानी है, ये इसमें यहाँ पर लिखा होना चाहिए नियुक्ति देगा। तो जो भर्तियाँ पेंडिंग है, जो चल रही हैं, जिनके फिजिकल हो चुके हैं या जिनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो चुके हैं, उनमें जो फाइनल नियुक्ति है उसकी बात है। और जो कल कैलेंडर जारी हुआ है उसी के बारे में ये सूचना दी गई है। लिखा है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इसी माह छः हज़ार एक सौ चौंतीस युवाओं को नौकरी देने जा रहा है। इसमें अकाउंट ऑडिटर, यहाँ पर लिखा है, सहायक लेखाकार एवं लेखा परीक्षक के बाईस सौ, नलकूप चालक के तीन हज़ार दो सौ दस और व्यायाम प्रशिक्षक के और क्षेत्रीय युवा कल्याण प्रादेशिक विकास दर प्राधिकारी के सात सौ चौबीस पदों पर नियुक्तियाँ देने की तैयारी है। आयोग के सचिव, ये तो ये जो भी भर्तियाँ चल रही थी, इन सब की जो नियुक्तियाँ हैं वो इस माह हो जाएंगी। यहाँ पर लिखा है कि सम्मिलित व्यायाम प्रशिक्षक क्षेत्रीय युवा कल्याण प्रादेशिक विकास अधिकारी के 2200 पदों के लिए शारीरिक स्वास्थ्यता मापदंड 25 अक्टूबर तक पूरा करने के बाद में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। थोड़ी देर बाद मैं लोअर का एक संशोधित कट ऑफ जारी करूंगा, चूँकि ऑफिशियल उत्तर कुंजी जारी हो चुकी है और उसके बाद से में काफ़ी बड़ा बदलाव आया है विद्यार्थियों के अंदर। और विद्यार्थियों ने बताया कि उनके जो नंबर थे, जो पहले उन्होंने जोड़ा था, उसमें अब अंतर हो गया है। तो प्रविष्टियां आ गई हैं। मैं एक, एक घंटे बाद या डेढ़ घंटे बाद एक नया वीडियो अपलोड करूंगा। तब तक जुड़े रहिए इस चैनल में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो या इस तरीके की सूचना अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करिए, और अगर शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में तो शेयर ज़रूर कर दिया करिए। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।